जय श्री राम भक्तजनों, प्यारे भक्तों, राम नाम को महामंत्र क्यों कहा जाता है? बड़े अच्छी तरह से सुने, समझें और अपने जीवन में उतारने का प्रयास करें। भक्तों, मंत्र तो बहुत सारे हैं दुनिया में, बहुत मंत्र हैं, गिनती नहीं है, लेकिन और मंत्रों को महामंत्र नहीं कहा गया, राम नाम को ही महामंत्र कहा गया है। क्यों कहा गया है? क्योंकि मंत्र का मतलब है मन में, मन को बस में करने वाला यंत्र। मंत्र का मतलब होता है मन को बस में करने वाला यंत्र। आप यह समझ सकते हैं कि हाथी को नियमित करने के लिए, कंट्रोल में करने के लिए महावत के पास एक यंत्र होता है, और जब विचलित होता है हाथी तो महावत उस यंत्र का प्रयोग करता है, तो हाथी उससे कंट्रोल में आ जाता है और जैसे उसको जिधर चलाते हैं वह चलता है। ऐसे ही राम नाम का जो महामंत्र है वो ऐसा यंत्र है कि मन को जैसे आप चलाना चाहेंगे, जब वो विचलित होगा तो उस राम नाम रूपी मंत्र का, यंत्र का आप अगर प्रयोग करेंगे तो मन आपके चलाने से चलेगा। लेकिन हम जानते ही नहीं कि राम नाम का जो मंत्र है ये महामंत्र इसको बोला गया है, इसीलिए बोला गया है क्योंकि ये जो हमारा मन है उसको कंट्रोल में करता है और कोई मंत्र इसको कंट्रोल में नहीं कर सकता और नहीं कोई कर पाया है। हमारे साधु संत ऋषि मुनि केवल मन को कंट्रोल करने के लिए ही तप करते हैं, स्वाध्याय करते हैं, जप करते हैं, साधना करते हैं, व्रत करते हैं, पता नहीं जंगलों में रहते हैं, कितने कितने उपाय करते हैं। तो प्यारे भक्तों, आप इस चीज़ को अच्छी तरह से समझ लें कि जिसने राम नाम को जान लिया और उससे अपने मन को अगर कंट्रोल करना सीख लिया तो उससे बड़ा कोई यंत्र मंत्र है नहीं, क्योंकि राम नाम ही सबसे बड़ा मंत्र है। और मंत्र का मतलब है कि मन को कंट्रोल करने वाला यंत्र।
तो ये अगर आप समझ रहे हो, अगर आप समझदार हैं तो समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी है। राम नाम रूपी मंत्र से ही मन को बस में किया जा सकता है और दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो मन को बस में कर सके। और जिसने उस मंत्र को जान लिया, राम नाम यंत्र को अपने जीवन में साथ में उतार लिया, तो फिर मन जो है चंचलता बिल्कुल कर ही नहीं सकता है, उसको चंचलता छोड़नी ही पड़ेगी। तो प्यारे भक्तों, इस राम नाम को जान लो और राम नाम रूपी मंत्र यानी यंत्र को मन में बस, मन को बस में करने के लिए सदा अपने साथ रखो। आप जैसा मन को चलाओगे वैसा आपका मन चलेगा। तो प्यारे भक्तों, अर्जी हमारी, मर्जी आपकी। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम।